भास्पा वाले लगतार कहरें कि 400 पार कहा राके सार्ट पार जो करें 400 डीजल पेट्रोल के दाम बतार हैं यह सीटों का नहीं है पूजा करें यह तो मेरा जाती धर्म है उस धर्म को लेकर के चलना है इसको विकास का मुद्दा नहीं बनाया जा सकता है तो आप भास्पा को ही वोट देंगे भास्पा की सरकार बनाएंगे अब अखले जादों को दिया नहीं बनाए राम मंदिर से क्या गरीवी हट सकती है राम मंदिर से क्या भिखारी जिमिदार हो सकता है इस खबर के प्राज़क है पबलिक जूनियर हाइ स्कूल तमबो और सीता को जो कैसा भरोसे मंद सुक्षा संस्थान जहां आपके बच्चों को मिलेंगे उनके सपनों के पंक तो देर ना करें आज ही नामांकन कराएं और सवारें अपने बच्चों का बहतर भविश नर्सरी से जूनियर हाइ स्कूल तक उत्तम सुक्षा का मातरिक संस्थान पबलिक जूनियर हाइ स्कूल तमबो और सीता पो अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें हमारा संपर्क सुत्र है 7007-60-1185 साथ ही हमारा पता है निकट बड़ी मस्जिद मोहला तलियन ठोला तंबोर जनपद सीतापूर आई मुहांबद दिलनवाज गाली डिप्यूटी मेनेजर आफ पबलिक जूनियर हाइ स्कूल आई विल्कम यू और तो कॉंटेक्ट अस पोई चैन्स राइट फीचर नमस्कार मैं हूँ नफीस एमद और आप देख रहे हैं नियूजनाय लाइट टीवी मैं इस वक्त मौझूद हूँ सीतापूर की ग्राम पंचायत सुमेर डी के मक्का पुर्वा गाउं में और हमारे साथ यहां के कुछ ग्रामीड मौझूद हैं इनसे हम बाचीत करेंगे और यह जानने की कोशिश करेंगे कि इस बार यहां पर चनावी माहूल क्या है हम आप से जानना चाहेंगे कि आपके गाउं में किसे ज्यादा तर चर्चाए चल रही हैं और इसबार माखुल क्या है चल्षा तो हमाएं यही चलती कांग्रेस है तो क्या मन भनाय पूरी तरह से? तो इस बार जो मतदान करेंगे क्या मुद्दे होंगे? काम चलता है क्या नाम है हमारा संतोस नाम है क्या करते हैं आप खेरती करते हैं जानबर रखे हैं उनको खिलाते बिलाते हैं बस आपको मालूम होगा कि आपके वहां 13 माई को मतदान है वोर्ड पढ़नी है क्या माहूल है आपके गाउं में सबस्यादा चर्चा किसकी हो रही है और आपका क्या मूंड है अब इस बार तो गटबंधन की चर् मोदी जी ने बोला था कि भारत को गढड़ामुक्त कर देंगे लेकिन मेरे हसाब से तो गढड़ामुक्त नहीं हुआ है और नाग्रिक जो है बराबर पीछे जा रहा है फिरे राषन तो पांच किलो मिलता है लेकिन खेत में पांच और 10 कुंटल का नुक्सान हो जाता है उ आवास नहीं मिली सोचाले नहीं मिला नहीं आवास तो सोचाले उन्फ टो नहीं प्रोवारदान है। यो तो इंड्रा जीने से अभी तक चल लए ही। तो गडबंधन को ही क्यों आप चुन रहे हैं आपके सामने मायावती भी है बसपा से उनके भी प्रत्याशी महंदर सिंग यादो हैं चुनावी मैदान में इस वक्त आप उनको भी जानते होंगे इंडिया इलाइंस गडबंधन से राकेश राठोर हैं भाजपा से सांसत और पीडियम गडबंधन से काशिफ हंसारी हैं इनमें आप गडबंधन को ही इंडिया इलाइंस गडबंधन को ही क्यों चुन रहे हैं क्योंकि उसके बिचार मुझे अच्छे लगते हैं जो उन्होंने वादा किया है जो काम करने का वादा किया है पिछली गवर्मेंट में जो अख्लेश जी ने काम किया था विकास के मुद्दे पर और आगे बुलेट ट्रेन और जैसे समाजवादी पेंशन योजना और स्वास्ति योजना यंबूलें सो नंबर कई चीज़ें ऐसी चलाई थी उनको योगी जी ने आगे तो नहीं बढ़ा पाया उसको बढ़ा नही बनाएं राम मंदिर से क्या गरीबी हट सकती है राम मंदिर से क्या भिखारी जिमिदार हो सकता है राम मंदिर राम चंदर जी के भक्त मैं भी बहुत प्रियभक्त हूं राम चरित मानस पर्मानेंट पढ़ता हूं फिर भी उससे क्या गरीबी हट जाएगी गरीबी नहीं कि Nikki काक्राइब को कि यहां हो सकता है। यह उन्धानरी के रावायों का सबका साथ सबकर के बढ़ें बाढतार ही तरह तरह का योजनार की तरह नहीं कर रहा हूं। ना किसी की तारीप कर रहा हूं। उसके सपा के विकास गिना रहा हूं। और जो राहूल जी ने वादे किये हैं वो वादे बता रहा हूं। इन में से आपको सबसे बहतर प्रतियाशी कोन लगता है अरे प्रतियासी है राजे सुर्मा लगते हो का तो इस बार किसको जिताने का काम करेंगी जब से मोदी जी आए तब से भाज पर उड़ दी ही गई ठीक है लेकिन इस बार क्या मूण बनाया है इस बार का उनके मैं भई स्वायोग तो मिल भई कही से क्या स्वायोग मिला जैसे लैटेन मिली आवास मिली समानिद मिलती तो पूरा मन बना लिया आपने मन तो है मन पूरी तरह से पिर राशन मिल रहा नहीं मिल रहा है आवासों चाले हैं भी मिला आपको आपने पूरी तरह से ठान लिया है कि फिर से राजी स्वर्मा को सांशत बनाए तो कि यह गारा भने से तो आप पूरी तरह से सरकार से संतुष्ट हैं क्या करते हैं आप करते कि रोजगार घूमरे पढ़ाई लिखाई करके कहां सरकार तो लगाता रोजगार दे रहे हैं कहां अभी पुलिस भरती में परिच्छा दिये थे उस पेपर देके वापस आए साम को सोय सुवे पेपर ल क्यों मोदी सरकार में क्या आपको खराब लग रहा है तो आप मोदी सरकार में सबकुछ खराब ही तो है कहां खराब है मोदी सरकार तो लगातार कर रही है सबका साथ सबका सत्यानास कर रही है क्या सबका साथ सबका विकास यही हो क्या होता है सबका साथ सबका विकास देख सबकार है तो आपने क्या मन बनाए इस बार हम राके साथ और देंगे हमारी पार्टी समाजवादी जो इन समर्थन कर रहें करें आज़ गोर्ण को हम इंगे का है वो तो घर घर सोंचा ले आवाज सबकुछ देरी हैं सरकार बास कुछ नहीं मिला हमמm इन लोगों का मक्सद है कि जो मंदिर बनवाएंगे और जो है बच्चे पढ़ेंगे नहीं अंदभक्त पैदा होंगे तो इन ही को वोट करेंगे इसलिए मंदिर कोई विकास का मुद्दा थोड़े ना है तो इस बार जो मतदान करेंगे क्या मुद्दे होंगे आपके क्या सोच कर मतदान करेंगे सुगज कर यह कि हमारी जिसे सरकार बनेगी लोगों का कर्ज माफ होगा कि अगर कांग करिबों का कर्ज माफ होगा कि तुमन मना ली अपने पुरी तरह से बलागे पिल्कुल राके सराथ और इस बार गार सी दाम के इस हूब प्राइशी करहें योगं सीट समझ रहे हैं लेकिन तो अभी तक देखें लेकिन डाक्ट उनसे कभी मुलाकात नहीं हुई है